नमशकार दोस्तों स्वागत है आपका नेमलोजी बाय नेहा चैनल में यदि आज आप मेरे इस चैनल पर पहली बाहर आए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरूर कीजीगा दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अक्टूबर महा में जन्मे लोगों के बारे में जिसकी रुक्वेस्ट पूजा सिंग्जी ने प्रताबगर से की है तो चलिए फिर शुरू करते हैं आपका जन्म किस महीने में हुआ है और उस महीने में पैदा होने से क्या होता है आपकी जीवन शैली कैसी होगी आपके जीवन पर क्या पिरभाव पड़ता है ऐसे ही विचार हम सब के मन में आते हैं क्या आपका जन्म अक्टूबर महीने में हुआ है astrology क्या कहती है आपके बारे में आये जानते हैं कुछ रोचक बाते आज हम बात कर रहे हैं उन लोगों की जिनका जन्म अक्टूबर महीने में हुआ है यदि आपका जन्म किसी भी साल के अक्टूबर महीने में हुआ है तो जोतिश विद्या कहती है कि अक्टूबर में पैदा हुए व्यक्ति काफी बुद्धिमान, सुन्दर और मनी माइंडिड होते हैं किस समस्या से कैसे छुटकारा पाना है इन्हें अच्छे से आता है इस महीने में जन्में व्यक्ति काफी खुजिल होते हैं और उनकी यही खासियत लोगों को दिवाना बना देती है इनका ड्रेसिंग सेंस गजब का होता है जिसे देखकर हर कोई चाहने लगता है कि मैं भी ऐसा ही कुछ करूँ ये लोग घर में चाहे कितने भी अस्त व्यस्त क्यों नहों लेकिन बाहर अपनी एक छवी बना कर चलते हैं आम तोर पर अक्टूबर में जन में लोग कोमल स्वभाब के होते हैं परन्तु कभी-कभी ये लोग खुल कर अपनी बात लोगों से कहने ही पाते वैसे तो किसमत के काफी धनी होते हैं लेकिन हर चीज पाने के लिए थोड़ा संगर्स अवश्य करना पड़ता है दोलर, शोहरत, हर चीज इनके कदम चूमती है लेकिन ये लोग एक साधारन व्यक्ति के रूप में अपना जीवन व्यतीत करना पसंद करते हैं जैसा कि हम सबको पता है कि खूबसूरत रहने और खूबसूरत दिखने में अंतर है आप खूबसूरत रहने वालों में से एक हैं भले कि आपके नैननक्ष साधारन हूँ मगर कुछ आकर्शन शक्ति आप में होती है कि खुद को अनूठी अंदाज में पेश कर सबका दिल जीत लेते हैं अक्टूबर में जन्म लेने वाले व्यक्ति के अंदर वाने की डेवी सरस्वती, विशेश रूप से प्रसन होती है ये लोग यात्रा के शोकीन और इनके दोस्त भी खूब बनती हैं और अपने काम और करियर को लेकर कभी कोई समझोता नहीं करते अक्टूबर महा में जन्में अधिकतर युवा, टेक्नलोजी, बिजनेस या मेडिकल जैसे छेत्रों में सफल होते हैं इसके साथ साथ अपने लक्षय की उचाय तक पहुँचकर ही दम लेते हैं ये लोग हमेशा आगे बढ़ने के सपने देखते हैं और उन्हें पूरा भी करते हैं लेकिन परिशानियों को लंबे समय तक अपने पास नहीं रहने देते हैं अक्टूबर में जन्में हुए व्यक्ति, प्यार के मामले में काफी शर्मीले होते हैं ये लोग काफी रोमैंटिक होते हैं और अपने दिल की बात सबसे तो कह देंगे मगर जिससे कहना है उससे कभी भी अपने प्यार का इजहार नहीं कर पाते अगर प्यार में इनका दिल तूट जाता है तो इनको देखकर कोई भी ये नहीं कह सकता कि भीतर से एक दम तूटे हुए हैं ऐसे विक्ति के चेहरे की मुस्कुराहट और उनके हाव भाव सारे गम को छुपा जाती है अक्टूबर में जन लेने वाली लड़किया थोड़ी अलग सी होती हैं ये स्वभाव की बेहत डिप्लोमाइटिक होती हैं किसी भी बात पर परिस्तितियों के अनुसार ने न लेती हैं इनके व्यक्तित्व की सबसे खूपसूरत चीज इनकी आखे होती हैं जिसमें कोई भी डूपकर अपना सब कुछ भूल जाता है ये प्रेम के मामले में जितनी भोली होती हैं उतनी ही नादान भी जिसकी वज़े से इनको कई बार धुका भी खाना पड़ता है और एक बार धुका खाने के बाद वो सतर्क हो जाती हैं फिर वो गलती नहीं करती जो एक बार कर चुकी अक्टूबर में जन लेने वाली लड़कियां अपने ख्वाईशों को लेकर किसी ना किसी पर निर्भर रहती हैं ये देखने में भले ही समान्य होती हैं पर इनके भीतर आकरशन का तेल बहुत प्रबल होता है जो दूसरे लोगों को अपनी और खीसता है और इन लोगों को सबका दिल जीतना आसान हो जाता है अक्टूबर माह में जन में लोगों को दोलत शौरत हर चीज इनके कदम चुमती है लेकिन इने कभी भी घमण नहीं होता ये भावग भी होते हैं लेकिन जीवन के बहुत सारे पहलूँ में इनका प्रैक्टिकल रूप दिखता है इस माह इनका प्यार सफल नहीं होता लेकिन इनके तूटे दिल की अवाज को इनके घर के लोग भी नहीं सुन पाते हैं अक्टूबर में जन लेने वालों को यह सला दी जाती है कि एकदम शाम ना रहते हुए थोड़ा समवाद भी करें अपने सही और गलत दोस्तों को पहचाने अ क्योंकि यह अक्टूबर वालों के सबसे बड़ी ताकत होती है इसी से लोग आपके प्रति आकरशित होते हैं अक्टूबर माह में जन्मी लोगों का शोबरंग ब्लैक महरून हरा शुबतारिक दो छै साथ आठ शुबदिन मंगलवार और शुकरवार शुबरत्न हीरा होता है तो दोस्तों आपको मेरी बताई हुई जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा और साथी साथ वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको मेरे चैनल पर आने वाली नई वीड करती रहे और साथी साथ आप मुझे इंस्टेग्राम और फेस्बुक पर भी फोलो कर सकते हैं और अपनी क्वारिज आप मुझे वहां पर भी मैंशन कर सकते हैं धन्यवाद सकते हैं और गला हैं और दया हैं यार होला हैं मुझे झाला कर देगी हन्यवाद झाल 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 साथी साथ आप मुझे इंस्ताग्राम और फेस्बुक पर भी फोलो कर सकते हैं और आप अपनी सवालों को मुझे इंस्ताग्राम पर मैसेज कर सकते हैं धन्यवाद झाल झाल